Welcome back to my channel kk's Bawarchi khana. Videos पसंद आए तो लाइक शेयर कर दें, चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें नोटिफिकेशन के लिए। आज बना रहे कोफ्ते, जिसके लिए तीन बड़े चम्मच भुने चने का पाउडर बना लिया और सूखे मसाले में क्रश की हुई सौंफ ली है, गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच, तीन बड़े चम्मच धनिया पाउडर, नमक मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग और दो बड़े चम्मच हल्दी ले लिया है और भुना कुटा ज़ीरा ले लिया है। अब ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। उसका मसाला तैयार करने के लिए हमने ली है लहसुन अदरक का पेस्ट डेढ़ चम्मच, नमक नमक कम ही लेंगे क्योंकि हमने कोफ्ते में भी डाला है, दो चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर ले लेंगे। एक छोटे टमाटर को कट करके इसी में डाल देंगे और थोड़ा पानी डालकर मसाले को गीला करके हम रख देंगे। अब कुछ वेजीज को कट कर लिया है, दो बड़े प्याज ले लिए थे, चार छः हरी मिर्च ली, उसको बारीक चॉप कर लिया और हरा धनिया चॉप कर लिया। इसको एक बाउल में डाल लेंगे और सारे सूखे मसालों को भी इसी बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब कीमे को हमने अच्छी तरह से वॉश किया था, उसे भी इसी के अंदर मिला लेंगे और बहुत अच्छी तरह से मैश करते हुए सारे मसाले और कीमा हम एक जान कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी मेहनत का काम है ये, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तभी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। मिक्स हो जाने के बाद हम इसका कुछ पोर्शन लेंगे और इसके बॉल बनाएंगे। आप चाहें तो एक बॉल बना लें, मैं इस तरह से दो बॉल बनाती हूँ। और इसके लिए आपको थोड़ा पानी लगाकर कोफ्ते बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। थोड़ा-थोड़ा पानी लगाकर आप इसको राउंड शेप कर दें और सारे कोफ्ते इस तरह से तैयार कर लें। अब बारी आ जाती है ग्रेवी तैयार करने की। तो इसके लिए आधा कप ऑयल लिया और गर्म हो जाने पे इसमें प्याज को ब्राउन कर लिया, गीला किया हुआ मसाला इसमें डाल दिया और इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। ये प्रोसेस हमें तीन बार करना है। भुन जाने के बाद थोड़ा पानी डाल दें, फिर इसको दोबारा भूनें। इस तरह से तीन बार करना है। टमाटर गल जाए इसके लिए ढक्कन लगा दिया था और तीसरी बार के भूनने में हमने इसमें डाल दिया हरा धनिया कट करके। अब ये भुन गया तो सारे कोफ्ते हम इसी के अंदर डाल देंगे एक एक करके। कोफ्ते डालने के बाद अब इसमें हम पानी डालेंगे जिससे कि ये पक जाए। ध्यान रखें कि हमें कोफ्ते को पानी नहीं डालना है, साइड में पानी डालना है जिससे कि ये टूटे नहीं। अब ढक्कन लगाकर हम इसे 20 मिनट के लिए कुक कर लेंगे और कुक हो जाने पर इसका सारा पानी सूख गया है तो अब इसे भून लेंगे और भूनने के बाद में इसमें हम ग्रेवी डाल देंगे। तो ग्रेवी आप अपनी कंसिस्टेंसी सेट कर लें जैसी आपको चाहिए और इसमें अब आएगा एक बॉयल। अब इस पॉइंट पे आप इसको आराम से हिला सकते हैं, इससे पहले हम इसे छूते हैं तो ये टूट सकते हैं।
बॉईल आ जाने के बाद इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला पाउडर और हरा धनिया पाउडर। फ्लेम को ऑफ कर दें और इसे डिश आउट कर लें। ये गर्मा गर्म मज़ेदार से तंदूरी रोटी, रुमाली रोटी, नान या कुलचा किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं।
इसको आप।
और वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें। Thanks for watching.